अध्याय दस, डाटा तथा database management system. Question one, Oracle क्या है? एक डाटाबेस सॉफ्टवेयर। सेकंड, एक डाटाबेस में फील्ड किस लिए होती है? जानकारी की श्रेणी के लिए। क्वेश्चन थ्री, एक ही डाटा को कई जगह सेव करना क्या कहलाता है? Redundancy. Question four, computer application बनाने के लिए प्रयुक्त डीबीएमएस क्या है? डेटाबेस मैनेजमेंट सिस्टम। निम्न में से कौन सा डाटा को छोटे से बड़े के हिसाब में प्रदर्शित करता है? निम्न में से कौन डाटा को छोटे से बड़े के हिसाब में प्रदर्शित करता है? Bit, byte, character, field, record, file, database. Question six, database primary key क्या उद्देश्य है? डाटाबेस प्राइमरी की का क्या उद्देश्य है? रिकॉर्ड का यूनिक ढंग से पहचान करना। क्वेश्चन सेवन, निम्नलिखित में से किसमें व्यक्ति, स्थान या चीज जैसी सिंगल एंटिटी संबंधी जानकारी डाटाबेस में होती है? रिकॉर्ड में। क्वेश्चन एट, किस का अर्थ है कि डाटाबेस में रखा डॉक्यूमेंट रिलायबल है? किसका अर्थ है कि डाटाबेस में रखा गया डॉक्यूमेंट और रिलायबल है? डाटा इंटीग्रिटी का। डेटाबेस मैनेजमेंट सिस्टम D D B M S क्या होता है? डाटाबेस को क्रिएट और कंट्रोल एक्सेस उपलब्ध कराने के लिए प्रयुक्त सॉफ्टवेयर। क्वेश्चन टेन, कच्चे डैश कहलाते हैं जबकि अर्थपूर्ण डाटा डैश कहलाते हैं। कच्चे डाटा कहलाते हैं जबकि अर्थपूर्ण डाटा सूचना कहलाते हैं। क्वेश्चन इलेवन, इंफॉर्मेशन सिस्टम में अल्फा न्यूमेरिक डाटा क्या होता है? नंबर और अल्फाबेटिक कैरेक्टर। क्वेश्चन ट्वेल्व, टपल क्या होता है? टेबल की एक रो। परस्पर संबंधी रिकॉर्ड के समूह को क्या कहते हैं? Database. Please subscribe my channel for more update question.